नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Moto E seven Power में या फिर E seven Plus में आप यहाँ पे टच का साउंड कैसे बंद कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप कहीं पे भी टच कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको साउंड देखने को मिल रहा है या फिर आपको यहाँ पे वाइब्रेशन देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे अगर आपको टच का प्रॉब्लम हो रहा है या वाइब्रेशन का प्रॉब्लम हो रहा है तो इसको बंद करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो साउंड का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो एडवांस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करके और ऐसे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टच का साउंड यहाँ पे इनेबल है, आप इस पर ऐसे करके क्लिक कर देंगे तो ये ग्रे कलर का हो जाएगा, यानी कि बंद हो चुका है। आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो टच के साथ अगर वाइब्रेशन हो रही है तो आप वाइब्रेशन को भी आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें आप ऑफ कर लेंगे तो आपको टच के साथ ना तो साउंड देखने को मिलेगा ना ही वाइब्रेशन। अगर आप चाहते हैं तो यहाँ से वाइब्रेशन ऑन कर सकते हैं और साउंड ऑन कर सकते हैं, तो ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ मैं दोनों को ऑफ कर लूँगी। और बाकी यहाँ पे आपको और भी साउंड के ऑप्शन देखने को मिल जा रहे हैं, जैसे डायल पैड का, स्क्रीन लॉक का, चार्जिंग साउंड या फिर पावर साउंड जो बंद होता है और चालू होता है ना, पावर स्विच ऑफ करते हैं या ऑन करते हैं तो आपको साउंड देखने को मिलता है ना, हेलो मोटो टाइप का, यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।